नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 16 नवंबर 2024 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज की सभी ताज़ा खबरें। पूर्व सीपीएस की कोठियों और दफ्तरों के अब कई तलबगार सचिवालय में जुगत भिड़ा रहे। मुख्य संसदीय सचिवों को हटाने के बाद अब उनकी कोठियों और कार्यालय खाली हो गए हैं। अब इन पर सरकार में बैठे कैबिनेट रैंक और निगमों, बोर्डों के कई अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नजरें हैं। इनको पाने के लिए नेता जुगत भिड़ा रहे हैं। हालाँकि प्रदेश सरकार की ओर से कार्यालय और कोठियों के आवंटन के आदेश जारी नहीं किए गए हैं। वहीं सीपीएस से वापस ली गई 45 लाख की फॉर्च्यूनर के लिए भी जुगाड़ शुरू हो गया है। गग्गल एयरपोर्ट मामला, हाईकोर्ट ने दिए विस्तारीकरण की जरूरी अनुमतियों पर अनुपूरक हलफनामा दायर करने के आदेश। सरकार ने महाधिवक्ता की ओर से 7 दिसंबर 2023 में दिए गए बयान को वापस लेने के लिए आवेदन दायर किया है, जिस पर उच्च न्यायालय ने यह आदेश दिए हैं। एचपी टूरिज्म एक साथ तीन छुट्टियाँ होने से हिमाचल में बड़ी टूरिस्ट की संख्या, यहाँ पचास फीसदी पहुँची ऑक्यूपेंसी। वीकेंड पर एक साथ तीन छुट्टियों के चलते हिमाचल में सैलानियों की संख्या में इजाफा हुआ है। शिमला, कुफरी, कसौली, चायल, नारकंडा, मनाली और धर्मशाला में बड़ी संख्या में टूरिस्ट उमड़े हैं। प्रदेश के होटलों में ऑक्यूपेंसी बढ़कर पचास फीसदी तक पहुँच गई है। रोहतांग सहित प्रदेश की ऊँची चोटियों पर हल्की बर्फबारी के बाद सैलानियों का आकर्षण बढ़ा है। विंटर टूरिस्ट सीजन से पहले हिमाचल में सैलानियों की संख्या बढ़ने से पर्यटन कारोबारी उत्साहित हैं। एचपी राज्य चयन आयोग चयन आयोग के चेयरमैन का आज पदभार संभालेंगे राजीव कुमार। हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग के नवनियुक्त अध्यक्ष राजीव कुमार आज आयोग के हमीरपुर स्थित कार्यालय में कार्यभार संभालेंगे। शिमला में बीते दिनों अध्यक्ष पद की शपथ ग्रहण की थी। वह शनिवार को हमीरपुर स्थित कार्यालय में पहली बार पहुँचेंगे। दो माह पूर्व ही उनकी नियुक्ति को लेकर सरकार ने अधिसूचना जारी कर दी थी, लेकिन अस्वस्थ होने की वजह से कार्यभार नहीं संभाल पा रहे थे। अब सेहत में सुधार होने के बाद वह आयोग का कामकाज संभालेंगे। आयोग के सचिव विक्रम महाजन ने कहा कि सदस्य सुखदेव सिंह को अध्यक्ष राजीव कुमार शनिवार को शपथ दिलाएँगे। शिमला एक्सीडेंट, शिमला में सड़क हादसा, खाई में गिरी बेकाबू कार, दो लोगों की मौत, जांगला की ओर जा रहे थे सवार। शिमला जिले के रोहडू उपमंडल में एक कार अनियंत्रित होकर गहरी खाई में जा गिरी। हादसे में कार सवार दो लोगों की मौत हो गई। तस्वीरें आप देख सकते हैं।
वेडिंग कार्ड स्कैम, व्हाट्सएप पर शादी के कार्ड भेजकर लोगों के खाते साफ कर रहे शातिर, पुलिस ने जारी की एडवाइजरी। शादी का आमंत्रण व्हाट्सएप पर आया है तो सावधान हो जाइए, क्योंकि हो सकता है ये शातिरों की चाल हो। जैसे ही आप इस फाइल को डाउनलोड करेंगे तो आपका खाता साफ हो जाएगा। शातिर व्हाट्सएप पर डिजिटल शादी कार्ड के भेज शादी कार्ड भेज रहे हैं। कार्ड का इस्तेमाल अब मालवेयर फैलाने और पर्सनल डाटा चुराने के लिए किया जा रहा है। हिमाचल प्रदेश के शीतकालीन स्कूलों में 10 दिसंबर से शुरू होंगी बोर्ड परीक्षाएँ, डेट शीट जारी। हिमाचल के शीतकालीन अवकाश वाले स्कूलों की वार्षिक परीक्षाएँ 10 दिसंबर से शुरू होंगी। स्कूल शिक्षा बोर्ड ने कक्षाओं से संबंधित डेट शीट जारी कर दी है। तीसरी और पांचवीं कक्षा की परीक्षाएँ 18 दिसंबर, आठवीं की 23 दिसंबर तक चलेंगी। परीक्षाओं का आयोजन सुबह 9:45 बजे से दोपहर एक बजे तक होगा। परीक्षा में उपस्थित होने वाले अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्रों पर पेपर शुरू होने से आधा घंटे पहले पहुँचना होगा। परीक्षार्थियों को सुबह 9:45 बजे उत्तर पुस्तिका का आवंटित की जाएँगी। दत्तनगर में रोज सत्तर हजार लीटर दूध का होगा उत्पादन, बीस हजार किसान होंगे लाभान्वित। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने शुक्रवार को शिमला जिले के रामपुर में पचास हजार लीटर प्रतिदिन क्षमता के दत्तनगर दुग्ध प्रसंस्करण संयंत्र का उद्घाटन किया। इंटरनेशनल लवी फेयर, सीएम ने लवी मेले में खरीदे दोहड़ू और अखरोट, प्रदर्शनी स्टॉल का किया निरीक्षण। वीरवार को अंतर्राष्ट्रीय लवी मेले में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के ने जो है दोहड़ू, ऊनी कंबल और अखरोट खरीदे। मुख्यमंत्री ने कंबल के लिए आठ हज़ार रुपये और अखरोट के लिए नौ सौ रुपये का भुगतान गूगल पे के माध्यम से किया। तस्वीरें आप देख सकते हैं। सीएम सुक्खू बोले, विपक्ष के दुष्प्रचार से नहीं होंगे विचलित, 900 पशु फार्मासिस्टों की होगी भर्ती। रामपुर के दत्तनगर में हिमाचल के सबसे बड़े मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट के लोकार्पण अवसर पर जनसभा को संबोधित करते हुए सीएम ने कहा कि राज्य सरकार पशुपालन विभाग में 900 पशु फार्मासिस्टों की भर्ती करने जा रही है ताकि ताकि पशुपालकों को घर द्वार पर बेहतर सुविधाएँ मिल सकें। तस्वीरें देख सकते हैं। सीएम सुक्खू से मिले करुणामूलक आश्रित नौकरी देने की मांग। करुणामूलक आश्रितों ने शुक्रवार को शाम मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू से ओकओवर शिमला में मुलाकात की। करुणामूलक संघ के प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार की अध्यक्षता में मिले प्रतिनिधिमंडल ने नौकरी देने की मांग करते हुए कहा कि कैबिनेट में पॉलिसी का संशोधन किया जाए। हिमाचल कैबिनेट मीटिंग, सीपीएस मामले की चुनौती पर फैसला आज। मंत्रिमंडल की बैठक शनिवार दोपहर मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की अध्यक्षता में राज्य सचिवालय में होगी। इस बैठक में हिमाचल हाईकोर्ट से मुख्य संसदीय सचिवों की नियुक्तियों पर आए फैसले पर चर्चा होनी है। मुख्यमंत्री इस फैसले के बाद की स्थिति और लीगल ओपिनियन के बारे में मंत्रिमंडल को बताएँगे। जर्मनी दौरे पर होने के कारण उद्योग मंत्री हर्षवर्धन सिंह चौहान इस कैबिनेट बैठक में नहीं होंगे।
राष्ट्रीय राजमार्ग तीन पर हादसा, कार चालक को मिली ऐसी खौफनाक मौत। तस्वीरें आप देख सकते हैं। सरकाघाट से न्यूज़ राष्ट्रीय राजमार्ग तीन पर रको के निकट रोपड़ में हुए एक सड़क हादसे में कार चालक की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार प्रकाश चंद इकसठ वर्षीय अपनी बोलेरो कार में सुबह काम से जा रहा था कि अचानक रोपड़ के पास नियंत्रण खो देने से कार सड़क किनारे डंगे से जा टकराई। हादसे के दौरान कार का अगला हिस्सा बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया। वहीं प्रकाश चंद भी गंभीर रूप से घायल हो गया। हादसे का पता चलते ही आसपास के लोग तुरंत मौके पर पहुँच गए, जिन्होंने कार चालक को सरकाघाट अस्पताल पहुँचाया। यहाँ चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।